मुझे समझ नहीं आता कि लोग ऐसा क्यों करते हैं। मुझे समझ नहीं आता कि लोग नियमों का पालन क्यों नहीं करते। मुझे समझ नहीं आता कि लोग प्राइवेट जॉब को बुरा क्यों समझते हैं। मुझे समझ नहीं आता कि तुम कड़ी मेहनत क्यों नहीं करते। गाइस, कुछ ऐसे ही सेंटेंसेस हम भी अपनी डेली कॉन्वर्सेशन में बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। english में हम इन सेंटेंसेस को कैसे बोलेंगे आज की वीडियो में हम वही सीखेंगे। सो चलिए शुरू करते हैं। मुझे समझ नहीं आता कि english में हम इसके लिए यूज़ करते हैं structure I fail to understand that. I fail to understand that. Guys, वैसे तो हम इसके लिए I don't understand का यूज़ भी कर सकते हैं, लेकिन वो एक कॉमन सेंटेंस है जो हम हर सिचुएशन में यूज़ कर लेते हैं। बट जब भी आपको किसी बात पे, किसी सेंटेंस पे प्रेशर देकर बोलना हो कि मुझे समझ नहीं आता ऐसा होता क्यों है, मुझे समझ नहीं आता कि लोग ऐसा करते क्यों हैं, वहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो structure I fail to understand that. चलिए गाइस स्ट्रक्चर देखते हैं कैसे हम इसे सेंटेंसेस में यूज़ करेंगे। गाइस, ऐसे सेंटेंसेस को बनाने के लिए सबसे पहले हम यूज़ करेंगे structure I fail to understand that. उसके बाद हम यूज़ करेंगे सेंटेंस जो किसी भी टेंस में हो सकता है। सो चलिए एग्जाम्पल्स की हेल्प से समझते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है, मुझे समझ नहीं आता कि लोग ऐसा क्यों करते हैं। I fail to understand that why people do this. I fail to understand that why people do this. Guys, यहाँ पे हम दिस की जगह पे सो का यूज़ भी कर सकते हैं, उसका मतलब भी होता है ऐसा। I fail to understand that why people do so. So guys, यहाँ पे हम जो है क्वेश्चन मार्क नहीं लगाएंगे क्योंकि हम यहाँ पे कोई क्वेश्चन नहीं पूछ रहे, बल्कि हम अपनी स्टेट बता रहे हैं कि मुझे समझ नहीं आता लोग ऐसा करते क्यों हैं। तो यहाँ पे हम क्वेश्चन मार्क का यूज़ नहीं करेंगे, सिंपल ही बोलेंगे I fail to understand that why people do this या फिर do so. मुझे समझ नहीं आता कि लोग नियमों का पालन क्यों नहीं करते। I fail to understand that why people don't follow the rules. I fail to understand that why people don't follow the rules. मुझे समझ नहीं आता कि लोग प्राइवेट जॉब को बुरा क्यों समझते हैं। I fail to understand why people consider private jobs bad. I fail to understand why people consider private jobs bad. मुझे समझ में नहीं आता कि लोग अपने बड़ों की बात क्यों नहीं सुनते। I fail to understand that why people don't listen to their elders. I fail to understand that why people don't listen to their elders. मुझे समझ नहीं आता कि तुम कड़ी मेहनत क्यों नहीं करते। I fail to understand that why you don't work hard. I fail to understand that why you don't work hard.
So guys, ये था आज का स्ट्रक्चर विद एग्जांपल्स हमने इस वीडियो में लर्न किया। I hope कि ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रही होगी। अगर आपको पसंद आई हो please like and subscribe my channel for more content. Next मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू स्ट्रक्चर के साथ। Till the time all the best, good luck, bye bye.